बड़ी खबर का सबसे पहले रुख करते हैं। साढ़े ग्यारह बजे NCP कमेटी की मीटिंग होनी है, ये इस वक्त की बड़ी खबर है। नए अध्यक्ष के चुनाव के लिए ये बैठक, ये मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट मानी जा रही है। वाई बी चौहान सेंटर में होगी कमेटी की मीटिंग। sharad pawar, ajit pawar, supriya sule, तमाम नेता इस वक्त वहां पर मौजूद हैं और sharad pawar नेताओं से मुलाकात भी कर रहे हैं। ज्यादा जानकारी के लिए सीधे रुख कर लेते हैं, विनोद जगदाले हमारे साथ मौजूद हैं। विनोद, क्या चल रहा है वहां पर, मीटिंग कितनी देर में है और ये मीटिंग कितनी अहम?
देखिए, साढ़े ग्यारह बजे ये बैठक शुरू हो चुकी है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये वही वाई बी चौहान सेंटर है जो हमेशा NCP के सत्ता का केंद्र जाना जाता है। आपको पता ही होगा दो हज़ार उन्नीस में ajit pawar ने जब तड़के शपथ ली थी maharashtra के उप मुख्यमंत्री पद की देवेंद्र फडणवीस के साथ, उसके बाद जो पूरा डैमेज कंट्रोल हुआ था वो इसी वाई बी चौहान सेंटर से sharad pawar ने हैंडल किया था। अब इसी वाई बी चौहान सेंटर के पांचवी मंजिल पर sharad pawar बैठे हैं। <clears throat> Sharad pawar के साथ उनकी बेटी supriya sule, भतीजे ajit pawar, पी सी चाको, प्रफुल्ल पटेल, हसन मुशरिफ और पार्टी के अन्य नेता वहां पर मौजूद हैं। देखिए, कल sharad pawar ने जब इस्तीफा दिया था तब उन्होंने एक बात कही थी कि एक कमेटी नए अध्यक्ष पद का फैसला लेगी, लेकिन कमेटी में कई नाम गिनाए थे, उतने नाम यहाँ पर मौजूद नहीं है। आज अभी जो बैठक चल रही है, इस बैठक में तुरंत फैसला नहीं आएगा कि NCP का अगला राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा। आ, शायद इसके बाद एक और दो और बैठकें हो सकती है, लेकिन प्राथमिक तौर पर यह बैठक यहां पर चल रही है वाई बी चौहान सेंटर में। जो नाम सामने निकल कर आ रहे हैं वो चार नाम निकल कर सामने आ रहे हैं। बेटी supriya sule, भतीजे ajit pawar, प्रफुल्ल पटेल और सुनील तटकरे, ये चार नामों पर विचार वहां पर हो सकता है। लेकिन सुनील तटकरे की छवि के बारे में कहे या सुनील तटकरे के बारे में कहे तो उन पर पहले भी घोटाले के आरोप भी लगे हैं और वो एक आक्रामक चेहरा नहीं हो सकते। प्रफुल्ल पटेल की बात करें तो प्रफुल्ल पटेल के के सभी पार्टियों में दोस्त हैं, खासकर उनकी नज़दीकियां भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के साथ भी है। तो ऐसे में सवाल है कि क्या उन्हें अध्यक्ष वहां पर बनाया जाएगा। supriya sule की बात करें तो supriya sule लगातार तीसरी बार बारामती से लोकसभा की सांसद के तौर पर चुनी जा चुकी है। उनके कई राष्ट्रीय पार्टियों में कई अच्छे संबंध रहे हैं और कई अच्छे लोगों से उनकी वहां पर बातचीत होती है। तो ऐसे में यही देखा जाएगा कि राष्ट्रीय तौर पर पार्टी का चेहरा कौन हो सकता है। इसलिए supriya sule NCP की राष्ट्रीय अध्यक्ष की रेस में सबसे आगे हैं। और बात करें ajit pawar की, ajit pawar तो आपको पता ही है, उन्हें सबसे ज़्यादा maharashtra में ही रहना ज़्यादा पसंद है। एक बार वो बारामती लोकसभा से संसद सदस्य के तौर पर वहां पर जीते थे, लेकिन बाद में उन्होंने राष्ट्रीय राजनीति से वो वापस लौटे और maharashtra में फिलहाल वो maharashtra के पूरे डिस्ट्रिक्ट में हो, उनके विधायक हो, सभी से उनका नेटवर्क बना हुआ है।
जी ओके,
ऐसे में अब सवाल ये है कि नया राष्ट्रीय अध्यक्ष कब मिलेगा। फिलहाल जो कल कार्यकर्ता वहां पर आंदोलन कर रहे थे उन्हें वहां पर समझाया जा चुका है और अब नए अध्यक्ष कौन बनेगा राष्ट्रीय अध्यक्ष, इसको लेकर चर्चा चल।
ठीक है, आप नजर बना के रखिए विनोद जगदाले इस मीटिंग पर। आप कह रहे हैं supriya sule का नाम आगे चल रहा है अध्यक्ष की रेस में। शुक्रिया आपका।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.